केंद्र सरकार ने जिस तरह से लड़कियों की शादी की उम्र 18 साल से बढ़ा के 21 साल कर दी है, इसको लेकर पूरे देश में सियासी हलचल मची हुई है। कोई इसे सही बता रहा है तो कोई इसे गलत बता रहा है। हर पार्टी के अपने में रंग है, उसी अंदाज में पार्टी इसको बयान कर रही है, उसी अंदाज में इसका विश्लेषण कर रही है। लेकिन ये एक बहुत बड़ी चर्चा के विषय है। आज हम शहर काजी बहुत ही विद्वान प्रोफेसर के पास आए हुए हैं। मैं उनसे जानना चाहूँगा कि क्या आपकी राय में सरकार का ये फैसला कैसा है?
देखिए, ये फैसला मैं ये समझता हूँ कि जो हमारे यहाँ के समाजी हालात हैं, जो हमारे समाज के जो हालात हैं, उसको सामने रखते हुए ज़रा कुछ मुनासिब नहीं मालूम हो रहा। एक वजह यह है कि आपने लड़के और लड़कियाँ दोनों को 18 साल की उम्र में वोट देने का हक दिया है। और वोट देने का मतलब ये है कि आप ये समझते हैं कि वो ये समझता है कि मुल्क में कैसी हुकूमत होनी चाहिए और उसे मुल्क में कैसी सियासत होनी चाहिए। जभी तो आपने उसको राइट दिया है कि वो अट्ठारह साल की उम्र में वोट दे सकता है। तो जब अट्ठारह साल की उम्र में वोट दे सकता है तो उसके शादी का जो हक है, जो राइट है अट्ठारह साल की उम्र में लड़की का, उसको उस उस राइट को इक्कीस साल की उम्र तक पहुंचा कर तकरीबन तीन साल के लिए उसको रोकना, ये मेरे ख्याल में लड़की के, लड़कियों के साथ में ज़्यादती है। दूसरी बात यह है कि आजकल के हालात ऐसे चल रहे हैं कि मैं ये समझता हूँ कि अगर लड़की बालिग हो जाती है, अट्ठारह साल की उम्र उसकी हो गई है, तो उसको इस बात का हक मिलना चाहिए कि अगर उसकी शादी का इंतज़ाम हो जाता है तो वो शादी कर ले। इसलिए कि जितनी ज़्यादा एज होती जाती है, शादी के चांसेस भी कम होते चले जाते हैं। अगर जल्दी शादी हो जाती है लड़की की, आम तौर पर हमारे यहाँ के हालात में ये है कि चाहते हैं लोग बाग कि भाई ऐसी कम उम्र की लड़की इससे शादी हो, अगर कम उम्र का लड़का भी है। तो मसला यहाँ असल में यहाँ से शुरू हुआ था ये कि जो हमारा लॉ कमीशन है उसने ये सिफारिश की थी कि लड़के और लड़कियों की उम्र शादी में बराबर होनी चाहिए। क्योंकि लड़के की उम्र जो है 21 साल है और लड़की की उम्र 18 साल है तो उनका कहना ये था कि लड़के की उम्र भी 18 साल हो जानी चाहिए। मकसद यही था वहाँ लॉ कमीशन का कि बजाय इसके कि लड़की की उम्र 21 साल की जाए, लड़के की उम्र भी 18 साल ही कर दी जाए। तो ये ताकि लड़के और लड़कियों दोनों को एक इक्वल और बराबर एज में शादी करने का मौका मिल जाए। तो ये इसके अलावा जो दूसरे कानून के माहिरीन हैं, उनकी राय भी यही थी कि बजाय इसके कि लड़की की उम्र बढ़ाई जाए, लड़के की उम्र अट्ठारह साल कर दी जाए तो ये ज़्यादा मुनासिब रहेगा।
लेकिन एक बात जो सामने आ रही है कि लड़की 18 साल की जब शादी होगी तो लड़की ग्रेजुएट कर पाएगी, लेकिन लड़की अपना रोजगार भी नहीं सेलेक्ट कर सकती। आने वाला समय जितना टफ है, आर्थिक आर्थिक मामले बढ़ते जा रहे हैं, तो इसमें ये कहा गया, तर्क दिया है कि लड़की कम से कम अपने पैरों पर खड़ी तो हो जाए, ये भी तर्क क्या सही है?
देखिए, ऐसा है कि हमारे यहाँ आप देखिए यूरोप में लड़कियाँ शादियाँ कर लेती हैं और जनरली कम उम्र में ही कर लेती हैं और उसके बाद सर्विस भी वो वो उसके बाद पढ़ती भी रहती हैं। अगर लड़का पढ़ रहा है, लड़की पढ़ रही है, शादी हो जाए तो कोई मेरे ख्याल में कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। हमें अपने यहाँ के हालात को, हमारी जो साइकोलॉजी है, जो हमारी नफ्सियात है, ये ये कि हम अगर लड़की की शादी हो जाए तो पढ़ाई बंद हो जाए, ये गलत है। लेकिन तालीम के लिए कोई शादी रुकावट नहीं बनती है। अगर लड़का माहौल ऐसा है कि लड़के के यहाँ तालीम का तालीम हो रही है, लड़का भी तालीम हासिल कर रहा है, तो वो तालीम हासिल कर सकता है। लेकिन अगर शादी का कोई अच्छा रिश्ता मिल गया उसे 18 साल की उम्र में और उसके बाद आपने नहीं की शादी, तो ज़रूरी नहीं है कि 21 साल की उम्र में अच्छा रिश्ता मिल जाए। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि असल तो ज़िंदगी ये है कि आदमी खुश रहे, सुकून से रहे और लड़की की जो एक प्रॉब्लम है शादी जो है, ये ऐसा नहीं है कि कुछ कोई आसान मसला है। जब जिस जिसके यहाँ लड़की होती है वही समझता है कि लड़की की शादी के लिए जो दिक्कतें हैं, जो परेशानियां हैं, तो अगर किसी को ये मैं नहीं कह रहा कि 18 साल की उम्र में शादी कर देना लाजमी है, आप लेकिन उसका जो हक है 18 साल की उम्र में शादी करने का, वो उससे छीनना नहीं चाहिए मेरा।
सब आप इतने विद्वान व्यक्ति हैं, आपने पूरी दुनिया देखी है, लेकिन जिस तरह से समाजवादी पार्टी के विधायकों ने, नेताओं ने कहना शुरू कर दिया कि अगर 18 साल में शादी नहीं हुई तो लड़की आवारा हो जाएगी, क्या इस तरह की बयानबाजी क्या उचित है?
नहीं, ये देखिए, मैं नहीं, ये ये तो बिल्कुल गलत है। दोबारा तो नहीं होने की, लेकिन उसका जो हक है शादी करने का, वो 18 साल में उसको मिल गया। आप उससे उस उस हक को छीन कर 21 साल में ले आ रहे हैं, तो ये उसके साथ में नाइंसाफ़ी होगी, मेरा ख्याल ये है। समाजी एतबार से एक प्रॉब्लम वालिदैन को ये आती है, गाँवों में, देहातों में, छोटे छोटे इलाकों के अंदर ऐसा होता है कि लड़कियाँ जो हैं अगर उनकी देर में शादी होती है तो उसके बाद ए, उसकी शादी करने में दुश्वारियाँ होती हैं, परेशानियाँ होती हैं। तो अगर शादी फ़र्ज़ कर लिया, हाई स्कूल करने के बाद उसने शादी कर ली और उसके बाद वो शादी के बाद भी तालीम हासिल करती रही, तो कोई उसमें मैं नहीं समझता कि कोई रुकावट है। लेकिन ज़्यादा ये है कि अगर फ़र्ज़ कर लिए कि अगर वो तालीम हासिल करना चाहती है तो उसको हक है, वो अगर चाहे तो वो वो अट्ठारह के बजाय इक्कीस साल के बाद शादी कर ले, पच्चीस साल में कर ले।
तो क्या आपको लगता है क्या इसको क्या कोई मुद्दा बनाया जाएगा क्या आने वाले समय में?
नहीं, मुद्दा बनाने की ज़रूरत तो नहीं है। मैं मैं तो ये समझता हूँ कि मैं देखो कोई मैं कोई सियासी राय नहीं दे रहा। मुझे नहीं मालूम कि समाजवादी वाले क्या कह रहे हैं और बीजेपी वाले क्या कह रहे हैं और दूसरी पार्टियों वाले क्या कह रहे हैं। मैं तो जो ज़मीन से जुड़ा हुआ मसला है, जो लोगों की प्रॉब्लम है और जो परेशानियाँ आएंगी सामने 21 साल की करने के बाद, मैं उसको बता रहा हूँ कि बड़ी तादाद में हमारी बच्चियों की जब 18 साल में शादियाँ हो जाती हैं तो वो खुश रहती हैं, सुकून से रहती हैं और उसके बाद आइंदा की ज़िंदगी उनकी जो है वो अच्छी गुजरती है वो। लेकिन अगर आप देर में शादी करते हैं तो उसके बाद भी ये प्रॉब्लम पैदा होती है बहुत सी कि फ़र्ज़ कर लीजिए इक्कीस साल में रिश्ता नहीं मिला तो फिर उसके बाद पच्चीस साल हो जाए, फिर तीस साल हो जाए, फिर उसके बाद बाज़ वक्त ऐसा होता है कि फिर रिश्ते मिलते भी नहीं हैं अच्छे और उसको ए, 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 ऐसे नाअहल लोगों से शादी करनी पड़ती है कि जिससे लड़की की ज़िंदगियाँ ख़राब हो जाती हैं। तो इसलिए मैं ये कह नहीं कहता कि आप 18 साल की उम्र होते ही शादी कर दें। मैं ये कह रहा हूँ कि 18 साल की उम्र में अगर कोई अच्छा रिश्ता मिल जाए तो उसकी शादी कर दी जाए और दोनों दोनों अपना तालीम अगर वो हासिल कर रहे हैं तो तालीम वो अपना जारी रखें। तालीम जो है, शादी जो है वो तालीम में रुकावट नहीं बननी चाहिए। ये एक हमारा दिमाग ये भी बदलना चाहिए लोगों को कि भाई लड़की शादी कर ले, फ़र्ज़ कर लिए अगर ती, तीस साल की उम्र में शादी करती है और उस लड़की को फ़र्ज़ कर लिए कि उसे एम टेक करना है या उस लड़की को पीएचडी करना है या उस लड़की को कहीं प्रोफेसर होना है, तो वो अपना जद्दोजहद जारी रखे। बहुत से लोगों लोगों की शादियाँ होती हैं तो उसको हक है, वो अगर चाहे तो वो वो अट्ठारह के बजाय इक्कीस साल के बाद शादी कर ले, पच्चीस साल में कर ले।
तो क्या आपको लगता है क्या इसको क्या कोई मुद्दा बनाया जाएगा क्या आने वाले समय में?
नहीं, मुद्दा बनाने की ज़रूरत तो नहीं है। मैं मैं तो ये समझता हूँ कि मैं देखो कोई मैं कोई सियासी राय नहीं दे रहा। मुझे नहीं मालूम कि समाजवादी वाले क्या कह रहे हैं और बीजेपी वाले क्या कह रहे हैं और दूसरी पार्टियों वाले क्या कह रहे हैं। मैं तो जो ज़मीन से जुड़ा हुआ मसला है, जो लोगों की प्रॉब्लम है और जो परेशानियाँ आएँगी सामने 21 साल की करने के बाद, मैं उसको बता रहा हूँ कि बड़ी तादाद में हमारी बच्चियों की जब 18 साल में शादियाँ हो जाती हैं तो वो खुश रहती हैं, सुकून से रहती हैं और उसके बाद आइंदा की ज़िंदगी उनकी जो है वो अच्छी गुजरती है वो। लेकिन अगर आप देर में शादी करते हैं तो उसके बाद भी ये प्रॉब्लम पैदा होती है बहुत सी कि फ़र्ज़ कर लीजिए इक्कीस साल में रिश्ता नहीं मिला तो फिर उसके बाद पच्चीस साल हो जाए, फिर तीस साल हो जाए, फिर उसके बाद बाज़ वक्त ऐसा होता है कि फिर रिश्ते मिलते भी नहीं हैं अच्छे और उसको ए, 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 ऐसे नाअहल लोगों से शादी करनी पड़ती है कि जिससे लड़की की ज़िंदगियाँ ख़राब हो जाती हैं। तो इसलिए मैं ये कह नहीं कहता कि आप 18 साल की उम्र होते ही शादी कर दें। मैं ये कह रहा हूँ कि 18 साल की उम्र में अगर कोई अच्छा रिश्ता मिल जाए तो उसकी शादी कर दी जाए और दोनों दोनों अपना तालीम अगर वो हासिल कर रहे हैं तो तालीम वो अपना जारी रखें। तालीम जो है, शादी जो है वो तालीम में रुकावट नहीं बननी चाहिए। ये एक हमारा दिमाग ये भी बदलना चाहिए लोगों को कि भाई लड़की शादी कर ले, फ़र्ज़ कर लिए अगर ती, तीस साल की उम्र में शादी करती है और उस लड़की को फ़र्ज़ कर लिए कि उसे एम टेक करना है या उस लड़की को पीएचडी करना है या उस लड़की को कहीं प्रोफेसर होना है तो वो अपना जद्दोजहद जारी रखे। बहुत से लोगों लोगों की शादियाँ होती हैं और शादी के बाद वो प्रोफेसर हो जाती हैं लड़कियाँ, आई ए एस हो जाती हैं वो लड़कियाँ। तो ऐसी बात नहीं है कि हमारे यहाँ शादी के बाद कोई रुकावट हो। तो शादी अगर 18 साल का जो है हक है उसका, उस मैं ये समझता हूँ कि अगर 18 साल से शादी की उम्र को 21 साल किया जाएगा तो ये एक हक तलफी होगी और ये ये उसका एक जो हक है हक है उसका जो मिला हुआ है, जैसे वोट देने का हक मिला हुआ है अट्ठारह साल में, तो और ये अगर ये, मसला तो ये था असल में, देखिए प्रॉब्लम जो थी पहले जो थी वो ये थी कि 18 साल लड़के लड़की की है और 21 साल लड़के की है। तो ये चाहते थे, गवर्नमेंट ये चाहती थी कि दोनों की एक हो जाए। तो अब दोनों में ये है कि भाई ये आप उस, उसको भी आप आज़ादी दे दें लड़के को भी कि वो लड़के की उम्र भी अट्ठारह साल हो जाए तो कोई हर्ज नहीं है।
सरकार ने जिस तरह लड़कियों की शादी की उम्र 18 साल से 21 साल कर दी है, उसको लेकर सियासी हलचलें बढ़ी हुई हैं। अभी हम शहर काजी और इस्लामी विद्वान प्रोफेसर जैनुल साजिद से बात कर रहे थे। अब हम नायब शहर काजी जैनुल राशिद से बात करेंगे, उनसे जानना चाहेंगे कि ये राजनीतिक रंग क्या है इसका और क्यों लोग इस सरकार के फैसले को राजनीतिक रंग दे रहे हैं और इसकी हकीकत क्या है। सर ये बताइए कि सरकार ने लड़कियों की उम्र शादी की उम्र 18 साल से 21 साल कर दी, इसको लेके राजनीतिक पार्टियाँ अपने अपने विश्लेषण कर रही हैं। सपा सरकार के सपा सॉरी सपा के विधायक कह रहे हैं कि, कि ये लड़की आवारा हो जाएगी और बदचलन हो जाएगी, और कुछ लोग कह रहे हैं कि गलत है। आपकी राय में क्या है, क्योंकि आप राजनीति में भी जुड़े हुए हैं और आप सक्रिय राजनीति में भी हैं?
देखिए, मेरा मानना ये है कि जो सरकार ने इस वक्त लड़कियों की उम्र 18 से 21 साल की है, मेरे ख्याल से गैर मुनासिब है, क्योंकि हमारे यहाँ शरीयत के अंदर भी इस बात का हुक्म है कि लड़का अगर उसकी मूछें आ जाती हैं तो बालिग हो जाता है और लड़की को अगर माहवारी हो जाती है तो वो बालिग हो जाती है। तो शरीयत के अंदर वहाँ इजाज़त दी गई है कि उसका शादी कर दी जाए। लेकिन गवर्नमेंट ने क्योंकि अठारह साल लड़की की उम्र कर दी थी और इक्कीस साल लड़के की की थी, मैं समझता हूँ वो बिल्कुल ठीक थी। अब इस तरह से इक्कीस साल का कर देना ये गैर मुनासिब है। और जहाँ तक सियासी लोगों का मसला है, सियासत की ये तो देखिए ऐसा है क्योंकि हुकूमत ने कोई जो भी फैसला करती है वो उसे वापस नहीं लेती, और उस जो हुकूमत वापस नहीं लेती उसका नतीजा निकलता है कि अपोजिशन उसकी मुखालफत करती हैं, कोई मुआफ़त करती हैं। ये सियासी मसला है, ये अलग मसला है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो 18 से 21 साल की उम्र की गई है ये बिल्कुल गैर मुनासिब है। ये बल्कि इसको सरकार को चाहिए इस पर दोबारा गौर करे और जिस तरह से पहले चला रहा है वही सिलसिला रहे, लड़की की उम्र 18 हो और लड़की की उम्र 21 साल हो।
नहीं, जिस आपको क्या लगता है सरकार का इसके पीछे क्या आपको क्या लगता है कि सरकार का इसके पीछे क्या उद्देश्य है?
देखिए, जहाँ तक कुछ लोगों का कहना ये है कि एक उद्देश्य ये भी महसूस होता है कि जन से जनसंख्या कम हो, क्योंकि कम उम्र के अंदर अगर लड़की की शादी हो जाती है तो बच्चे ज़ाहिर ज़्यादा होते हैं, और ज़्यादा देर में शादी होगी तो ज़ाहिर है बच्चे कम होंगे, तो हो सकता है हुकूमत का यही रद्द-अमल रहा हो, इस पर गौर किया हो कि भाई देर में शादी होगी तो अच्छा है कि जनसंख्या कम रहे।
इस्लामी विद्वान और प्रोफेसर जैनुल साजिदीन ने अभी हमको बताया कि लड़कियों की शादी लड़कियों की शादी की उम्र 18 से 21 करना बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि उनका लड़कियों का हक है, लड़कियां लड़कियों का हक है कि उनकी शादी 18 साल की हो, और इसके लिए उनको बाकायदा कहा है कि तालीम कोई समस्या नहीं है। शादी के बाद भी लड़कियां प्रोफेसर बन रही है, आईएएस बन रही है, पीएचडी कर रही हैं, डॉक्टर बन रही है, इंजीनियर बन रही हैं। अगर ये कहा जाए कि लड़कियों की उम्र कम है और रोज़गार नहीं कर पाएंगी, ये सरासर गलत है और इसको लेकर सरकार को फैसला करना चाहिए। हालांकि प्रोफेसर शहर काजी साहब ने कहा कि वो सियासी नहीं है, लेकिन ये ज़रूर उन्होंने कहा कि ये गैर मुनासिब है और पहले भी ऐसा होता रहा है। और ये साथ में नायब शहर काजी ने कहा कि ये हक भी है कि जब लड़की और लड़के बालिग हो जाएं तो उनकी शादी की, की जानी चाहिए। और ये जो सियासी रंग है इनके बारे में शहर काजी का भी कहना था कि ये कोई सियासी मामला नहीं है, इस पर लोग जिस तरह से कमेंट कर रहे हैं आवारापन पे, ये बिल्कुल गलत बात है, इसकी निंदा होनी चाहिए और सरकार को फैसला करना चाहिए कि भाई कि दोबारा अपना फैसला करना चाहिए कि उम्र कम हो जैसे पहले थी अट्ठारह से इक्कीस। शहर शहर काजी इस बात की पूरी तरह से संकल्पित है कि ये फैसला सरकार का पूरी तरह से गलत है। कैमरामैन किशन सूदन साथ ज्ञान प्रकाश, JANWANI NEWS।